Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज सुबह सुबह हम निकल गए मेस के लिए, मेस में नाश्ता किया। ये मेरे फ्रेंड्स है जो आप देख रहे हैं। उसके बाद हम चल पड़े कॉलेज की साइड। आज सुबह बहुत ज़्यादा ठंड थी, जो आप देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा कोहरा था और कुछ दिखाई भी नहीं दे रहा था। जैसे मतलब जहाँ पे कॉलेज थी ऐसे लग रहा था यहाँ पे कुछ है ही नहीं, दूर से तो ऐसा लग रहा था, लेकिन पास में आए तब पता चला कि यहाँ कॉलेज थी। फिर हम आ गए क्लासरूम में, फिर हुई हमारी अटेंडेंस। अभी हम आ गए क्लासरूम में, जो देख रहे हैं क्लास में सर आ गए थे तो मैं पूरा वीडियो शूट नहीं कर पाई थी। और फिर हम क्लिनिकल के लिए निकल पड़े। ये सारे बच्चे हैं क्लिनिकल के लिए जा रहे हैं जो आप देख रहे हैं। ये मेरा एक दोस्त है जिसे आप देख रहे हैं, और ये मेरे सारे फ्रेंड्स और क्लासमेट सब आ रहे हैं। उसके बाद हम जा रहे थे, सब यही सोच रहे थे क्लिनिकल ड्यूटी पे जाए नहीं जाए, बहुत ठंड लग रही थी। ऐसे लग रहा था मानो हॉस्टल में चले जाएं और बिस्तरों में सो जाएं, बाहर ही नहीं निकले। इतना ज़्यादा कोहरा था, इतनी ठंडी हवा चल रही थी, अब मानोगे नहीं। एक बार तो मतलब इतनी तो ठंड लास्ट टाइम नहीं थी जब हमारा फर्स्ट ईयर था, इस बार तो बहुत ज़्यादा ठंड थी। और हमारी ड्यूटी का टाइम भी सुबह आठ बजे से लेके दोपहर की दो बजे तक रहता है। पूरे छः घंटे हमें ड्यूटी करनी पड़ती है। दोस्त आ गया एक जो देख रहे हैं आप, वो लेट हो गया था, और ये और दो दोस्त हैं जो लेट हो गए थे, ये भी कॉलेज जाके अटेंडेंस लगवा के क्लिनिकल ड्यूटी के लिए आएंगे। और उसके बाद हम सब लोग यहाँ आके खड़े हो गए। ऐसे लग रहा था सब यही बोल रहे थे ड्यूटी पे नहीं जाइए, आप देख रहे हैं इसको तो बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है, तो स्कार्फ बांध के निकल गई एक मेरी दोस्त क्लासमेट है। और उसके बाद हम फिर भी हार मन मना के सोच सोचा के सब लोग हॉस्पिटल गए क्लिनिकल, क्योंकि वहाँ पर सर आने वाले होते हैं अटेंडेंस लेने के लिए, इसलिए सबको डर लगता है और सब कॉलेज मतलब क्लिनिकल ड्यूटी जाना ही चाहते हैं। और उसके बाद हम निकल पड़े ड्यूटी के लिए। और इतनी ज़्यादा ठंड थी, आप देख रहे हैं कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। उस साइड बहुत मतलब हमारी कॉलेज है एक दूसरी डिपार्टमेंट की, वो दिखाई नहीं दे रही है बिल्कुल भी। फिर भी हम लोग बोले कि नहीं क्लिनिकल ड्यूटी तो जाएंगे। फिर हमने क्लिनिकल ड्यूटी गए और फिर हम लोग आगे अपने अपने वार्ड में। और वहाँ पे तो थोड़ा थोड़ा मतलब सही था, ठंड नहीं लग रही थी। इतना देख रहे हैं आप पूरा कोहरा कोहरा हो रखा है, फिर भी हम लोग
फिर भी हम लोग duty करने गए। इतना सारा कोहरा हो रखा था और इतनी ज़्यादा ठंडी हवा चल रही थी लिटरली आप मानोगे नहीं। उदयपुर में ऐसे तो इतनी ज़्यादा ठंड नहीं देखी मैंने लास्ट टाइम, तो हमारा फर्स्ट ईयर भी था। फिर हम लोग आ गए वार्ड में। मेरी और मेरी अभी ये जो दोस्त आप देख रहे हैं उसकी duty अभी लगी हुई है N I C U neuro ward में, न्यूरो आईसीयू जो है वहाँ पर। और वहाँ पर हमारा जो भी ट्रीटमेंट का जो भी हमें अभी नया कुछ सीखने को मिल रहा है, फाइल पढ़ने
हम सारा करते हैं। हमारी duty भी छः घंटे की लगती है, तो लगभग हम सारा काम अभी सीख चुके हैं। वैसे तो सारा काम कोई सीख ही नहीं सकता है, ज़िंदगी भर सीखना ही होता है, लेकिन फिर भी हमें जो अभी सीखना होता है हम सीख सीख चुके हैं। हमारी यहाँ पर सात दिन की duty है और हम सात दिन की duty डेली की डेली सुबह आठ बजे से लेकर दो बजे तक duty करेंगे और उसके बाद हमें वापस जाना होता है कॉलेज अटेंडेंस लगाने के लिए। हमारी दो टाइम अटेंडेंस होती है, एक तो मॉर्निंग में जब हम आते हैं तब आठ बजे और फिर एक होती है वापस दो बजे। और दो फिर हम चले गए हॉस्टल सो गए। उसके बाद हम मिलते हैं सारे फ्रेंड्स शाम को जब मेस में खाना खा रहे थे और खाना खाने के बाद हम करते हैं ऐसे कैंपस में वॉक वॉक करते हैं। अभी हम वॉक पे निकल गए, हम सब लोग वॉक कर रहे थे। ये आप geetanjali का कैंपस भी इस तरह मेरे व्लॉग्स में देख सकते हैं। और वैसे तो दो फ्रेंड्स जो पतले पतले दिख रहे हैं इनको वॉक करने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी ये हमारे साथ वॉक करने लग गए थे। और ये देख रहे हैं आप सामने geetanjali का हॉस्पिटल और ये इस साइड geetanjali का एक बाहर का गेट है। ये सामने है जो geetanjali का हॉस्पिटल है जो आप देख रहे हैं। इस तरह आप कैंपस को पूरी तरह देख सकते हैं। फिर हम आ गए इधर मोर्चरी की साइड। वैसे तो हमें डर नहीं लगता, लेकिन एक दोस्त बोला कि कुछ भी नहीं बोलोगे, उसको बहुत ज़्यादा डर लग रहा था और हम कुछ नहीं बोले, ऐसे ही निकल गए चुपचाप। ये मोर्चरी है, आपको देख के डर ना लगे। फिर हमारा हॉस्टल का टाइम हो गया। वैसे तो हम दोनों साथ में आ रहे थे, लेकिन ये मेरी एक दोस्त पीछे रह गई थी और हॉस्टल का टाइम हो चुका था, फिर ये आ रही है। So friends, bye bye.